इस वक्त इसराइल के लिए सबसे बड़ी चनौती बन चुका है यमन के हूथी विद्रोहियों ने वो मिसाइल दिखाई है जो उसने इसराइल पर दागी थी और नेतन्याहू का हर डिफेंस सिस्टम उसे रोकने में नाकाम रहा इसराइल के इस नए डर को लेकर तीन बड़ी बातें सामने आ रही है जो आपको हैरान कर देंगी यही वो मिसाइल है जिसने इसराइल को बुरी तरह डरा दिया है यह जहां गिरेगी सब तबाह हो जाएगा उती ने इसकी कैरंटी दे दी है मिसाइल जहां गिरेगी उसका हश्र ऐसा होगा 15 सितंबर के हमले के बाद इसराइल को पता चल गया है कि ना सिर्फ हमास और हिस्बुल्ला बलकि यमन के हूती उसके सबसे बड़े दुश्मन है जिसे गंभीरता से लेना होगा क्योंकि यही है इरान का ट्रिपल हेच यह होती की बलिस्टिक मिसाइल फिलिस्टीन 2 रेंज 2000 किलोमिटर से ज्यादा फिलिस्टीन 2 को इरान की खैबर शिकन मिसाइल कही एक वेरिएंट या नकल माना जा रहा है हूती की मिसाइल और उसकी लाँचिंग के आफ्टर इफेक्ट्स के बाद यमन की जमीन पर ये मलबा देखिए जिसने अमेरिका की हिम्मत को जला कर राक कर डाला है अगर ये वीडियो बाइडन देख रहे होंगे तो बहुत मायूस होंगे इसमें कोई शक नहीं इन दो तस्वीरों से पूरे पश्चिमेशिया में बहुत ज्यादा खलबली मची हुई है इसराइल के साथ साथ अमेरिका को 440 वोल्ट का जटका लगा है एक तरफ इसराइल पर हमला करने वाले हूती मिलिशिया की मिसाइल है तो दूसरी तरफ अमेरिका के उस ड्रोन का मलबा है जिसे दुनिया का सबसे खतरनाक किलर ड्रोन कहा जाता है जितनी बड़ी यमन की अर्थ विवस्ता नहीं है उससे महंगे तो अमेरिका के ड्रोन है जिसे हूती विद्रोही अपनी मिसाइलों से गिरा रहे है इन दो तस्वीरों ने यमन के अंदर एक नया जोज बर दिया है इसराइल और अमेरिका का नया फायर ब्रैंट दुश्मन तयार कर दिया है यमन की सड़कों से लेकर बड़े चौराहों तक अमेरिका और इसराइल के खिलाफ गुस्सा देखिए कभी लाल सागर में अमेरिका और इसराइल से जुड़े जहाजों को टार्गेट करके ये धमाके वाके डराते हैं कभी अमेरिका के किलर ड्रोन को उड़ा कर बताते हुए कि यमन का आसमान उनके लिए सुरक्षित नहीं तो कभी इसराइल की तरफ ना सिर्फ मिसाइल फायर करके बलकि इसराइल के ये डिफेंस को नाकाम साबित करते हुए हूती लगातार चुनोती दे रहे हैं सबसे पहले उस मिसाइल की बाद जिसने ना सिर्फ इजराइल के कई शेहरों में खौप भर दिया है बलकि अमेरिका को भी परिशान कर दिया है फिलिस्तीन के जंडे वाले रंग से तैयार इस मिसाइल का नाम है फिलिस्तीन टू और ये एक हाईपरसॉनिक मिसाइल है 5-4-3-2-1 और मिसायल लॉंच हो जाती है ये मिसायल बढ़ जाती है इसराइल की तरह दूसरे कैमरे से देखिए ये वीडियो एक ड्रोन से बनाये गया है आस्मान को चीरते हुए नेतनयाहु को बहुत बड़ा शौक देने निकल जाती है ये मिसायल इस्राइल में जहां मिसाइल गिरती है उसकी तस्वीरें डराने वाली है इस्राइल से आए वीडियो देखिए इन तस्वीरों में इस्राइल का खौफ है इस्राइल डरा हुआ है ये साइरन की आवाज नहीं लग रहा है कि इसराइल में जैसे कुछ चिला रहा है बचाओ बचाओ तूकि इसराइल पर हुआ है एक ऐसा हमला जिसने इसराइल की तमाम सुरक्षा की गारंटी को फेल साबित कर दिया है हुटी मिलीशिया का दावा है कि मिसाइल उसी ने तैयार की है और इरान भी यही दावा कर रहा है कि उसे भी इस मिसाइल के बारे में 15 सितंबर को पता चला है जब यमन से ये मिसाइल इसराइल की तरफ दागी कई यमन के हूती विदरोईयों का दावा है कि मिसाइल ने 2040 किलोमीटर का सफर 11 मिनट 30 सेकंड में पूरा किया ये एक हाइपर सौनिक बलिस्टिक मिसाइल थी यानि इसकी रफतार थी एक सेकंड में 3 किलोमीटर यमन से लॉंच होने के बाद ये ऐसी ट्रजिक्ट्री में इसराइल की तरफ बढ़ी तो लाल सागर के उपर से जाकर अपने टार्गेट तक पहुंची इस दोरान लाल सागर में अमेरिकी जंगी जहाज के अंटी मिसाइल सिस्टम इसे नहीं रोक पाए साओी अरब और मिसर भी देखते रहे गए और आखर में जॉर्डन के लावा इसराइल भी इस मिसाइल को रोकने में नाकाम सावित हुआ फिलाल अमेरिका के इस ड्रौन पर बहुत बढ़ी आपाए अमेरिका ने जिस ड्रौन से अफगानिस्तान में सैक्लो टार्गिट खत्म कर दिये जिस ड्रोन से जवाहरी को मारा वही ड्रोन अब यमन में मारा जा रहा है इस वीडियो ने अमेरिका के होश उड़ा दिये हैं इस तस्वीर में आप साथ देख सकते हैं कि हूती अमेरिका के सबसे खतरनाक MQ-9 ड्रोन के मलबे पर खड़े हैं। हूती लडाकों का दावा है कि उन्होंने अक्तूबर 7 के बाद से अब तक अमेरिका के 10 MQ-9 ड्रोन गिरा दिये हैं। एक हफ़ते के अंदर ये तीसरा ड्रोन है जिसे हूती ने मार गिराया। जबकि 2015 के बाद से ये पंदरवा ऐसा ड्रोन है जिसका हूती ने शिकार किया है। हाला कि बाइडन की टीम कह रही है कि उसने कोई ड्रोन नहीं खोया है। लेकिन यामन के जामर इलाके में ये मलबा कोई और कहानी समेटे हुए हैं। गरीब 300 करोड लुपे का ड्रोन जो 50,000 फीट की उचाई पर उड़ता है। उसे हूती की एर डिफेंस मिसाइल ने मार गिराया। अमेरिका भी जानता है कि ये काम आसान नहीं है। इसराइल पर हमास के हमले के 11 महीने पूरे हो चुके हैं। घजा पर इसराइल के आपरेशन के भी 11 महीने पूरे हो गए हैं। 11 महीनों की तबाही का दौर ऐसा चला है कि युद का एपी सेंटर अब घजा से निकल कर इसराइल और लिबनान बॉर्डर के साथ-साथ यमन और लाल सागर में पूंच चुका है। चल रही बंबारी के बाद यमन के हूती प्रो आक्टिव है। उनको इरान का पूरा समर्तन भी है। वो लाल सागर में इसराइल के जहाजों को निशाना बना रहे हैं। अमेरिका और बिटेन के हमले उन्हें डराने में नाकाम रहे हैं। उती ने इसराइल और उससे जुड़े जहाजों पर हमले तेज कर दिये हैं। वो इसराइल के जहाजों या उसके लिए माल ले जा रहे कारगो शिप को लगातार टार्गेट कर रहे हैं। यहीं से एशिया की तरफ से यॉरप को रास्ता जाता है। दुनिया की सबसे एहम शिपिंग लेन मिस्र की स्वेश किनाल से गुजरती है। लाल सागर का रास्ता ब्लॉक होने से ये रूट 6,000 किलोमीटर लंबा हो गया है। अब समुदरी जहाज अफरीका का चक्कर लगा कर यॉरप पहुँच रहे हैं। इसराइल जाने वाले जहाजों का रास्ता 10,000 किलोमीटर तक लंबा हो गया है। तीन से पांच दिन का सफर बढ़ चुका है। ज्यादा लागत, ज्यादा वक्त और कारोबार पूरी तरहां चौपण। यही है यमन के हूती विद्रोहियों का टार्गेट। इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल और अमेरिका के सामने यमन नाम का नया खत्रा ना सिर्फ तयार हो चुका है। बलकि अब ऐसी आग उगल रहा है जिसका ठोज जवाब अभी तक दोनों के पास नहीं है। यमन में हूती विद्रोहियों के खत्रों को देखते हुए अमेरिका और इसराइल दोनों का गुसा सात्वे आसमान पर है। क्योंकि घजा को लेकर पहले आकरोश के बाद अब यमन सीधा इसराइल के खिलाफ युद्ध शुरू कर चुका है। इससे पहले हुती विद्रोहियों ने इसराइल पर ड्रोन और क्रूज मिसाइल से कई हमले किये। लेकिन 15 सितंबर का हमला ज्यादा खतरनाक कहा जाएगा। इसमें यमन की बिलिस्टिक मिसाइल ने इसराइल के एर डिफेंस को चीर डाला है। और अब इसराइल महसूस कर रहा है कि उसकी सबसे बड़ी ताकत खत्म होती जा रही है। इसराइल के एर और मिसाइल डिफेंस नेटवर्क नाकाम साबित हो रहे है।